आइए साथियों, बहुत बहुत आप सभी का आभारी हूं मैं। गाइस आज के इस वीडियो में आपका भाई जो बताने वाला है वो है अधिक कोण त्रिभुज। तो आइए इसको बहुत ही गहराई से समझते हैं। तो साथियों यहाँ पर लिखा हुआ है अधिक कोण त्रिभुज, जिसका इंग्लिश होता है obtuse angle triangle. ओके, तो इसका परिभाषा आपको भले ही समझ ना आए, लेकिन एग्जाम्पल से आपको बिल्कुल समझ आ ही जाएगा। तो गाइज यहाँ पर लिखा हुआ है ऐसा कोण जिसका एक कोण 90 डिग्री से अधिक हो तथा बाकी कम हो, उसे हम क्या कहते हैं, अधिक कोण त्रिभुज कहते हैं। तो यहाँ पर आपको आसानी से दिख रहा है, जी हाँ, आपको बिल्कुल आसानी से दिख रहा होगा कि ऐसा कोण जिसका एक कोण 90 डिग्री से अधिक हो तथा बाकी कम हो, उसे हम क्या कहते हैं, अधिक कोण समझते, अधिक कोण कहते हैं। ठीक है, अधिक कोण त्रिभुज कहते हैं। ठीक है, तो आइए इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं कि आखिर इसको समझना कैसे है। तो यहाँ पर एग्जाम्पल बहुत ही आसान है यार, देखिए यहाँ पर ये क्या है, पहला कोण है, पहला नहीं आगे पीछे यहाँ पर बी है, पहला यहाँ है, दूसरा यहाँ है और तीसरा यहाँ है। ओके, तो यहाँ पर त्रिभुज के पहला कोण है यहाँ ये और यहाँ फिर यहाँ। ठीक है, तो ये सब क्या है, त्रिभुज के कोण है और इन तीनों कोणों का मान कितना होता है, तो आप सबको पता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का मान कितना होता है, 180 डिग्री होता है, ये चीज पता होगा। ओके, तो गाइज यहाँ पर लिखा हुआ है अधिक कोण त्रिभुज। तो ओहो, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इजीली आपको दिख क्या रहा है कि 120 यहाँ पर है और 30 डिग्री यहाँ पर है और 30 डिग्री यहाँ पर है। अगर हम इन तीनों को आपस में जोड़ते हैं तो आप देखेंगे कि आपका कितना आ जाएगा, 180 डिग्री आ जाएगा। जी हाँ, 180 डिग्री आ जाएगा। यकीन नहीं है तो यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर आसानी से दिख रहा है आपको 30 डिग्री यहाँ है, 120 डिग्री यहाँ है और 30 डिग्री यहाँ है। इन तीनों को जोड़िएगा तो कितना आ जाएगा, 180 डिग्री आ जाएगा। इसका मतलब ये है कि ये हमारा क्या है, सही है। तो देखिए यहाँ पर आपको अधिक कोण त्रिभुज में यही चीज़ समझना होता है क्या, कि एक कोण का मान कितना होना चाहिए, 90 डिग्री से अधिक। तो यहाँ पर देख सकते हैं 30 क्या है, 90 से कम है और यहाँ पर भी 30 क्या है, 90 से कम है। लेकिन यहाँ पर देखें 120 क्या है, 90 से अधिक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा त्रिभुज का यहाँ जो कोण है बन रहा है 120 डिग्री है, मतलब ये 90 से कितना है, बड़ा है। जी हाँ, 90 से ये बड़ा है तो 90 से एक तो बड़ा हो गया, बाकी कितना है, छोटा है। तो यहाँ पर 30 छोटा है और यहाँ पर 30 छोटा है। तो यहाँ पर एक कोण बड़ा है बाकी छोटा है, तो ये आपका क्या है, अधिक कोण का चिन्हासी है। ओके, तो अधिक कोण त्रिभुज आप समझे कि नहीं समझे? अधिक कोण त्रिभुज में बस आपको यही चीज़ ख्याल रखना है कि एक कोण कितना होगा, 90 डिग्री से अधिक होगा और बाकी कितना होगा, कम होगा, उसे हम क्या कहते हैं, अधिक कोण त्रिभुज कहते हैं। तो क्या आपको परिभाषा समझ आया कि नहीं आया? जैसे यहाँ पर और इसको गहराई से समझते हैं। जैसे यहाँ पर आप समझिए, यहाँ मानते हैं 120 नहीं दिया रहता, ओके, मानते यहाँ 120 नहीं है, यहाँ 100 मानते हैं, 100 मानते 100 डिग्री है, ठीक है। तो गाइस 100 डिग्री है तो क्या ये 90 से 100 अधिक है? जी हाँ अधिक है। तो 90 से अधिक 100 हो गया और यहाँ 100 हो गया, तो यहाँ पर आप हमको पुराना कितना है टोटल तीनों को जोड़कर 180, तो 100 तो हो गया। अब कितना चाहिए हमें? चाहिए 80, तो 100 यहाँ हो गया, तो इसको हम ले लेते हैं 50 और इसको काट देते हैं और यहाँ ले लेते हैं आपका हो जाएगा 30, वो सही हो जाएगा। तो इन तीनों को अगर हम आपस में बहुत जोड़ते हैं तो बहुत ही आसानी से आपको क्या आ जाएगा, 180 डिग्री आ जाएगा। तो 180 डिग्री आ जाएगा, इसका मतलब ये है कि आपका क्या है, ये सही है। तो आपको अधिक कोण त्रिभुज आया कि नहीं आया, बस आसानी से ख्याल रखिएगा कि एक कोण का मान क्या होगा, ज़्यादा होगा और बाकी छोटा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर समझ सकते हैं आप देखकर, ठीक है। तो यहाँ पर 120 क्या है, एक कोण है, तो ये क्या है, ज़्यादा है, बाकी कम है या नहीं कम है। लेकिन हाँ आपको बैठाना वही होगा ताकि तीनों को जोड़ने पर हमारा कितना आना चाहिए, 180 डिग्री आना चाहिए, ठीक है। तो एक कोण अधिक हो बाकी कम हो, कितना से अधिक हो, यानी 90 से अधिक हो, ठीक हो। तो यहाँ पर आपको समझ आ गया हो। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर मेरी दी हुई जानकारी से अगर आप थोड़ा कुछ भी सीखते हैं तो बहुत ही अच्छा है। और यहाँ पर देख सकते हैं परिभाषा है, अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से लिखिए। Bye bye, take care, best of luck. बने रहिए और जुड़े रहिए।